हेलो, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे ही होंगे। और यहाँ पर टाइम हो रहा है सुबह की साढ़े पाँच, पौने छः बजे के करीबन का। और जैसे कि आप जानते हैं, सबसे पहला मेरा रूटीन जो होता है वो किचन का ही होता है। तो किचन में जो बर्तन थे वो मैं स्टैंड पर लगा देती हूँ। रात को जो भी बर्तन वॉश करती हूँ तो उन्हें मैं ऐसे ही टब में छोड़कर चली जाती हूँ। और ये मेरा व्लॉग काफ़ी दिन पहले का है, तो मतलब दीपावली के पहले का है, तो जिसकी वजह से ये किचन मेसी मेसी दिखाई दे रहा है। और अभी जो किचन का लुक है दीपावली के बाद वो बिल्कुल चेंज हो चुका है। तो ये पहले का व्लॉग था तो इसकी एडिटिंग नहीं हो पाई थी, तो ये आज एडिटिंग कर रही हूँ। तो ये सारे सामान को मैं लगा देती हूँ और उसके बाद मैं लग जाऊँगी अपने काम में, यानी कि बच्चों के लंच वगैरह बनाने, पैक करने में। उसके बाद मैं जाऊँगी बाहर की तरफ। तो बाहर भी बहुत सारा काम बिखरा हुआ होता है। तो पहले सबसे पहले बच्चों का लंच बनाना होता है, क्योंकि बच्चों का जो स्कूल का टाइम है वो सवा सात, सात बजे के करीबन का है, वो चले जाते हैं। तो अभी मुझे आज मेरे को थोड़ा सा चेस्ट पेन हो रहा था, जिसकी वजह से मैं अभी बच्चों के लिए मतलब थोड़ा लेट भी लग रहा है, तो बच्चे नहा रहे हैं अभी, तो मैं बनाने वाली हूँ उनके लिए आज नमकीन चावल। और बच्चे काफ़ी दिन से कह भी रहे थे कि मतलब नमकीन चावल और दही लेकर चले जाएंगे। और उसके बाद मैं आटा लगा कर रख दूँगी कि हम जो बाद में खाना रोटियाँ बनाऊँगी तो फटाफट से बना दूँगी, बीच में तब भी किसी को खानी होगी तो आटा लगा कर रख देती हूँ। और रात की सब्ज़ी बची हुई थी आलू बीन्स की, तो वही चल जाएगी और चटनी बना दूँगी, क्योंकि दोनों टाइम सब्ज़ी वैसे तो बनाती हूँ दोनों टाइम ही, लेकिन आज नहीं बनाऊँगी। बची हुई थी काफ़ी तो वो ख़राब जाएगी, जिसको खानी है सर्दी में इतनी ख़राब भी नहीं होती तो वो खा लेंगे। फिर चलेंगे बाहर की तरफ। तो फटाफट से मैं लगा देती हूँ बर्तन और फिर मिलती हूँ आपसे। तो यहाँ पर बर्तन लगाने के बाद मैंने चावल चढ़ा दिए हैं और बस चावल बना लेती हूँ। और उसके बाद दिखाती हूँ कि आज मेरी बेटी जा रही है पहली बार स्कूल, और वो जस्ट दो साल की हुई है। लेकिन आज बच्चों का मेला था स्कूल में, जो दीपावली मेला लगता है वो, देखो कितनी खुश हो रही है। सुबह सुबह सवा छः, साढ़े छः बजे तैयार होकर खड़ी हो गई है और इन्होंने गाउन पहन लिया है। और बच्ची सुबह सुबह बच्चों को देखो कई बच्चे रोते हैं स्कूल जाने के लिए, काफ़ी एक्साइटेड और काफ़ी दिनों से कह रही थी। तो दीदी बोली आज मतलब कोई बच्चों की पढ़ाई वगैरह नहीं होगी, मेले में फ़न वगैरह होगा, तो चलो मैं इसको लेकर चली जाती हूँ। तो अगर इसका मन नहीं लगेगा तो इसके दादाजी लेकर आ जाएंगे। स्कूल आठ सात किलोमीटर दूर है, ज़्यादा दूर नहीं है, तो वहाँ से लेकर आ जाएंगे, लेकिन ये लग जाएगा इसका मन मुझे लग रहा है। तो इन्होंने ये वाला फ्रॉक पहन लिया और काफ़ी खुश हो रही है। तो गाइज अभी टाइम हो रहा है सात बजने में दस मिनट और बच्चे स्कूल के लिए निकलने ही वाले हैं। आज मैंने उनके लिए बनाए थे नमकीन चावल और मेरी चेस्ट में इतना पेन हो रहा है, बिल्कुल भी खड़े होने की हालत नहीं है। अभी आटा लगाऊंगी, उसके बाद खाना तो हमारा तो बाद में बनेगा ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे के करीबन, दादाजी आएंगे तब। लेकिन अभी फ़िलहाल जो है वो हस्बैंड का बनाना है आठ बजे सवा आठ बजे के करीबन। तब तक मैं ये कपड़े वगैरह तय लगा लेती हूँ, इतने सारे कपड़े पड़े हैं। बच्चों का लंच वगैरह पैक कर दिया और आज बेटी फर्स्ट टाइम स्कूल जा रही है।
बेटी फ़र्स्ट टाइम स्कूल जा रही है तो उसको भी रेडी कर दिया है और काफ़ी एक्साइटेड भी है। यहाँ पर दर्द उठ रहा है मेरे यहाँ पर। चावल बनाने के बाद मैं आ गई थी अंदर और यहाँ पर बच्चे अभी स्कूल नहीं गए थे और मेरे चावल तो बन चुके थे तो मैंने उनके पैक नहीं किए हैं क्योंकि गर्म थे तो मैंने ठंडे करने के लिए डाल दिए थे। तो ठंडे ही डालूँगी क्योंकि जो टिफ़िन होते हैं उसमें गरम गरम खाना डालते हैं तो फिर वो मतलब ख़राब हो जाता है दोपहर तक। तो यहाँ पर मैं अपनी एक पोनी बना लेती हूँ जो कि रेगुलर सुबह सुबह बना लेती हूँ। तो आज मुझे थोड़ी जल्दी थी तो मैं किचन में चली गई थी और अभी मैं अपना एक बालों को अच्छे से कर कर फिर लगूँगी काम में क्योंकि सर पे दुपट्टा रखना होता है और घूंघट वगैरह निकालना होता है तो बाल बहुत ज़्यादा मतलब उलझ जाते हैं। तो ये मैंने बना लिया है और चलते हैं बाहर की तरफ। तो यहाँ पर बच्चे बिल्कुल जाने के लिए रेडी हैं और मेरी बेटी ने मास्क भी लगा लिया है। आज है छोटे बच्चों का मतलब मेला, दिवाली मेला, कल है बड़े बच्चों का। तो आज जो बहन का बेटा है वो स्कूल नहीं जा रहा है, वो बीमार है और बहन की बेटी जा रही है और मेरे बेटे का मतलब मेला है तो वो भी जा रहा है और ये मेरी बेटी जा रही है। तो बहन का बेटा आज थोड़ा सा फीवर हो गया है, मौसम चेंज हो गया है तो जिसकी वजह से और बेटी देख सकते हैं कितना खुश है। बाहर का सारा काम बिखरा पड़ा है, कुछ भी नहीं हुआ है और ये डोगी आ गया है तो आप देख सकते हैं, इसको रोटियाँ डालती हूँ। तो यहाँ पर बच्चे स्कूल चले गए थे, उसके बाद मैंने मशीन वगैरह पहले लगा दी थी तो कपड़े आधे वो सो चुके हैं और अभी उनको निकाल देती हूँ। पानी भी आ चुका है, पशुओं को नहला दिया है हस्बैंड ने, साढ़े सात बजे का टाइम हो रहा है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले तो यहाँ जो पशुओं को नहलाया है, यहाँ पर जो टाइल है उनको धो देती हूँ क्योंकि मिट्टी वगैरह काफ़ी ज़्यादा आ जाती है। तो इसको धोऊंगी, फिर मतलब बाहर के आंगन वगैरह की झाड़ू निकालूंगी, जो कूड़ा वगैरह है वो डाल के आऊँगी। उसके बाद मैं अंदर की तरफ जाऊँगी। पहले बाहर का काम निपटा लेती हूँ, उसके बाद मैं अंदर जाती हूँ क्योंकि अंदर तो मतलब बंद है, इतना ज़्यादा वो नहीं लगता। अगर कोई बाहर आ जाता है थोड़ा सा मेसी लगता है, थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता, तो मैं पहले बाहर का काम निपटाती हूँ और फिर देखती हूँ अंदर क्या क्या करती हूँ। तो वीडियो में बने रहना, जो भी चीज़ें करूँगी वो आपके साथ शेयर करती जाऊँगी। तो तो पानी वगैरह भर लिया था और मशीन भी साथ साथ लगी हुई थी, तो यहाँ का मैं धो लेती हूँ। और पशुओं को अब जल्दी इसलिए नहला देते हैं क्योंकि हस्बैंड चले जाते हैं ड्यूटी और जीजा जी की जो ड्यूटी है वो नाइट की चली हुई है, तो नाइट में मतलब थोड़ा लेट आते हैं, कभी नौ बजे कभी दस बजे, तो फिर ये काम बच जाता है तो लेट हो जाता है, जिसकी वजह से सुबह सुबह पशुओं को ताज़ी पानी से नहला देते हैं। और ताज़ी पानी अभी इतनी ज़्यादा ठंड नहीं हुई है, ताज़ी पानी से नहला देते हैं। ज़्यादा ठंड होगी तब तो मतलब दोपहर में ग्यारह बारह बजे ही नहलाना पड़ेगा। लेकिन जो है हमारे पशु को रेगुलर नहलाते हैं, चाहे कितनी भी ठंड वगैरह हो। तो यहाँ पर मैं इसको झाड़ू लगा देती हूँ, पोछा बाद में लगाऊंगी ताकि थोड़ा सा सूख जाएगा और सर्दियों में भी थोड़ा सूखने में भी दिक्कत होती है। तो झाड़ू लगाने के बाद चलते हैं अंदर की तरफ और दिखाती हूँ कि मैं क्या-क्या करती हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़े से भी अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। बहुत सारे लोग हैं जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, वीडियो को देखकर चले जाते हैं और आपकी वीडियो को लाइक करने में कुछ भी पैसे नहीं जाते, थोड़ा सा हमें मोटिवेशन मिलता है, तो बस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। तो ठंडी ठंडी हवाएँ चल रही हैं, मौसम बिल्कुल चेंज हो गया है। तो मैंने अपने गर्म कपड़े तो निकाल लिए हैं, लेकिन फिर भी मतलब ये होता है कि दोपहर में इतनी ज़्यादा ठंड हो जाती है, मतलब गर्मी हो जाती है और सुबह सुबह थोड़ा सा ठंड होती है। तो अभी मौसम चेंज हो रहा है, जो कि बीमारी और आजकल बीमारी ज़्यादा फैल भी रही है, बहुत तेज़ी से बीमारियाँ फैल रही हैं। जैसे कोरोना फैल रहा था उसी की तरह से अभी डेंगू इतनी तेज़ी से फैल रहा है, बहुत ही ज़्यादा। तो ये धोने में मुझे मतलब पंद्रह से बीस मिनट लग जाते हैं। और अभी ये वीडियो पहले की है, दीपावली के पहले की, तो जिसकी वजह से आप देख सकते हैं कि मतलब कोई भी साफ़ सफाई नहीं हुई है। और जो अभी दीवारें हैं आप देख सकते हैं, सारी जो पुट्टी वगैरह हैं वो बिल्कुल झड़ना स्टार्ट हो गई हैं। और इस जगह पर ज़्यादा झड़ती है क्योंकि यहाँ पर पानी का काम ज़्यादा होता है। और आजकल जो होता है ना, हर घर में ही ऐसा होता है, लेकिन जो हमारे अंदर की है वो बिल्कुल नहीं झड़ती। हवा अंदर किस लिए झड़ती है, क्योंकि दीवार के पीछे मतलब पानी ज़्यादा आता है, तो पीछे वाली दीवार थोड़ा सा सीलन आना स्टार्ट हो गई। लेकिन हमारे अंदर की पहले कभी भी सीलन भी नहीं आती थी, यूँ की यूँ थी जैसे थी पहले। तो बस ये मैंने कर दिया है और उसके बाद मैं चलती हूँ अंदर की तरफ और मिलती हूँ आपसे। तो अभी टाइम हो रहा था सवा आठ बजे का और मैं बना रही हूँ दूसरी वाली चाय। बच्चे स्कूल जा चुके थे और हस्बैंड नहा रहे थे, तो मैं उसके लिए लंच बनाऊँगी क्योंकि वो चावल नहीं लेकर जाएंगे तो मैं रोटियाँ बना लूँगी, क्योंकि मैंने आटा पहले ही लगा लिया था। तो यहाँ पर मैंने मतलब आटा लगा लिया था, तो रोटियाँ बनाने के लिए तवा रख दिया है और चाय साथ साथ बन जाएगी। चाय एक बार क्या हुआ कि मैंने चाय बनाई और रात का जो दूध बचा हुआ था वो आज भारी था, तो मैंने जब चाय बनाई तो वो फट गया और दोबारा फिर मैंने कॉफ़ी ही बना ली ताज़ी दूध से। तो बस मैं और मेरे हस्बैंड कॉफ़ी पी लेंगे, उसके बाद मैं उनका लंच वगैरह पैक कर दूँगी और वो चले जाएंगे ड्यूटी के लिए। बेटी आराम से फ़ोन में लगी हुई है, नहीं बेटी आज स्कूल चली गई है और जो बहन का बेटा है वो आराम से फ़ोन में लगा हुआ है और टीवी देखता रहेगा। बड़े बच्चे होते हैं जब अकेले घर पर रहते हैं तो कोई परेशानी नहीं करते, लेकिन दोनों तीनों चारों जब इकट्ठे हो जाते हैं तो मतलब बहुत ज़्यादा उधम मचाते हैं। तो आज वो अकेला है, वो चुपचाप बैठा हुआ है। बस अभी मैं मेरे हस्बैंड का बना दूँगी और उसके बहन के बेटे का वो खा लेगा अभी, फिर दवाई वगैरह ले लेगा। मैं जिया जी और बूढ़ा दादा जो है, दादाजी है और पापा जी हैं, वो लेट खाना खाते हैं नहाने के बाद, तो ग्यारह सवा ग्यारह बजे के करीबन जब बना लूँगी तो उस टाइम तक मेरा ज़्यादातर काम ख़त्म हो जाता है, उसके बाद मैं खाना बना लेती हूँ। तो यहाँ पर रोटियाँ बनाने के बाद मैं मिलती हूँ आपसे। तो गाइज अभी टाइम हो चुका है साढ़े आठ बजे और सभी अपने अपने काम पर जा चुके हैं और मैंने खाना वगैरह सबका पैक करके दे दिया था। अभी हमारा नहीं बना है और जस्ट मशीन लगा दी थी। तो अभी अंदर दिखाती हूँ एक बार क्या हाल हो रहा है। कुछ बेडशीट वगैरह मुझे वॉश करनी थी तो मैंने वो भी बाहर डाल दी है, वो धोऊंगी और चेंज करूँगी इनको। दीपावली है इस बार और दिवाली की कोई खुशियाँ नहीं है घर में, तो क्या कर सकते हैं, भगवान को जो मंजूर है वो सब कुछ ठीक है। पापा जी तो कह रहे थे कि दीपावली का सामान लिख दो, लेकिन मन नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि भाई मम्मी को जाए हुए आज वन वीक हुआ है, कल होगा वन वीक। तो दिवाली तो नहीं बनाएँगे, लेकिन जो कहते हैं ना अपने नेक सुगन जो करते हैं वो तो करना पड़ेगा। तो जोत बत्ती जो होती है वो तो जलाएँगे, लेकिन वैसे कुछ भी नहीं बनाएँगे, कुछ भी सामान वगैरह भी नहीं लेकर आए हैं। तो कल मैं ऊपर की सफाई छोड़कर आ गई थी, आज उसका एक पार्ट तो बना दिया है, आज दूसरा पार्ट बनाऊंगी क्योंकि उसमें काफ़ी कुछ रह रहा है अभी साफ़ सफाई करना, क्योंकि कल काफ़ी ज़्यादा अंधेरा हो गया था और पीछे घर के काम भी होते हैं, तो जिसकी वजह से मैं आधा ही छोड़कर आ गई थी। आज किचन को जमाएंगे, किचन इतना मेसी हो रहा है, इतना मेसी हो रहा है, तो उसको जमाएंगे। मैं काफ़ी दिनों से सोच रही थी, डब्बे वगैरह सब कुछ आ चुके हैं, कुछ डब्बे मैंने ऑनलाइन मंगाए क्योंकि कम पड़ गए थे। जी जो मेरी बहन थी वो बारह डब्बे लेकर आई थी और हम एक जैसे डब्बे लेकर आना चाह रहे थे, लेकिन फिर मम्मी एक्सपायर हो गई, फिर मार्केट जाने का वो ही नहीं था, तो मैंने ऑनलाइन मंगवा लिए कि हाँ वो घर पर ही आ जाएंगे, मार्केट तो अभी टाइम भी नहीं है जाने का, दिवाली के बाद देखेंगे कभी, क्योंकि दिवाली के बाद तो जाना ज़रूरी है। बच्चों के सर्दियों के कपड़े आएंगे, सर्दियों के कपड़े हैं नहीं, मेरी बेटी छोटी है तो उसके ज़रूरी चाहिए सर्दियों के कपड़े, सारे छोटे हो गए हैं तो दो तीन जोड़ी ही हैं वो ही पहनाती हूँ रोज़, तो उसके लिए कपड़े वगैरह लेकर आऊँगी। और बच्चों के भी आएंगे, शादी है घर में तो शादी के लिए कपड़े लेकर आएंगे। तो फटाफट से ज़्यादा बात ना करते हुए काम को स्टार्ट करती हूँ। आज मेरा चेस्ट पेन काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, लेकिन काम तो करना है, तो फटाफट से लगाती हूँ मैं इन सबको। तो बाहर का काम करने के बाद जब मैं अंदर आती हूँ तो अंदर तो आप देख सकते हैं कि जो सोए हुए थे बिस्तर वगैरह ऐसे कैसे पड़े हुए हैं, और टाइम अभी साढ़े आठ पौने नौ बजे के करीबन का हो रहा है। तो मैं अंदर अभी आई हूँ, जस्ट बाहर का काम ख़त्म करने के बाद ही अंदर आती हूँ, क्योंकि बाहर ज़्यादा मेसी लगता है, अगर कोई आ जाता है तो थोड़ा बुरा सा लगता है, तो जिसकी वजह से बस अब अंदर के बिस्तर वगैरह तह करूँगी, चादर वगैरह जो भी मुझे बेडशीट वगैरह चेंज करनी है वो चेंज कर दूँगी, जो धोनी है वो धोने के कपड़ों में डाल दूँगी और जो चेंज करनी है वो चेंज कर दूँगी। तो इस काम को करने में मुझे कम से कम आधा पौना घंटा लगता है अंदर अंदर का डस्टिंग करना, झाड़ू निकालना, पोछा लगाना और ये सब कुछ समेटना। अभी बच्चों के जो बुक वगैरह हैं वो इधर उधर रहती हैं तो उनको मैं लगाऊंगी प्रॉपर जगह पर। तो बच्चे सुबह सुबह होते हैं और अभी सर्दी आएगी तो सर्दियों में तो और भी ज़्यादा मतलब जहाँ पर टावल यूज किया वहीं पर डालकर चले जाते हैं। बच्चों की हैबिट इतनी जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं ना, मतलब बच्चे अपनी मनमानी करना स्टार्ट कर देते हैं, बिल्कुल भी नहीं मानते, और फिर हम कुछ भी कहते नहीं, उनकी सारी बातें सर के ऊपर से जाती हैं। तो फिर ज़्यादा टोका टोकी करने से बच्चा मतलब कहते हैं ना मतलब ढीठ हो जाते हैं, तो मैं नहीं कहती। फिर अपना बाहर मतलब जो भी उनके टावल वगैरह थे सबसे पहले तो बाहर सुखा कर आती हूँ, क्योंकि सर्दियों में टावल में जो बदबू भी हो जाती है, गीले रहते हैं, तो अंदर की तरफ हस्बैंड भी ऐसे ही डालकर चले जाते हैं। जहाँ से सोक्स लेते हैं तो उससे जो बास्केट में सोक्स वगैरह डले होते हैं तो उसको भी इधर उधर फेंक कर चले जाते हैं। पेन वगैरह यूज करते हैं, दूध पीते हैं, गिलास वगैरह कहीं पर कुछ भी नहीं रखते। तो ये सारी चीज़ें मैं करती हूँ बच्चों के स्कूल जाने के बाद, और इसी की वजह से मैं सुबह सुबह ये काम अंदर का नहीं करती, अदरवाइज़ मैं जल्दी उठकर भी ये काम कर सकती हूँ, क्योंकि बच्चे स्कूल जाते हैं ना तो सब कुछ बिखेर कर चले जाते हैं, तो ये मेरा डबल काम होता है, फिर दोबारा से करने का कोई फ़ायदा नहीं होता। तो जिसकी वजह से मुझे ये सब कुछ बाद में ही करना पड़ता है, बच्चे स्कूल चले जाते हैं, हस्बैंड ड्यूटी पर चले जाते हैं उसके बाद। तो इस काम को मैं निपटाती हूँ फटाफट से डस्टिंग वगैरह को, उसके बाद मैं मिलती हूँ आपसे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं झाड़ू में भी कितना ज़्यादा कूड़ा आया है, इतना ज़्यादा कूड़ा आया है कि बच्चे जो होते हैं ना, कुछ भी चीज़ें ड्राइंग वगैरह बनाते हैं, पेपर वगैरह कट करते हैं तो सीजर का यूज करते हैं, तो क्या होता है वो बेड के नीचे, बॉक्स पेटी के नीचे चली जाती हैं सभी कुछ चीज़ें। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो सुबह सुबह झाड़ू के अंदर आती है, जो भी चीज़ें खाते हैं, कुछ चिप्स कुरकुरे वगैरह कुछ भी खाते हैं, तो वो सभी चीज़ें मतलब कोनों में जाकर लग जाती हैं। थोड़ा सा भी पंखा मतलब ऑन करते हैं तो मतलब सारी चीज़ें जाकर कोनों में लग जाती हैं, तो वो चीज़ें सुबह सुबह इतनी सारी निकल जाती हैं। आप देख सकते हैं कि कितना सारा डस्ट निकलता है। और ये हाल तब है कि हमारे यहाँ पर इवनिंग में भी मतलब वो होता है, इवनिंग इवनिंग के टाइम पर भी झाड़ू वगैरह निकाली जाती है। कई कई जगह पर क्या होता है कि सुबह निकाल दे, शाम तक वैसे रहता है, लेकिन मैं चाहे घर बिल्कुल साफ़ होता है तो एक बार इवनिंग में झाड़ू ज़रूर निकालती हूँ। और ये जो आपको मिट्टी दिखाई दे रही है, मिट्टी है, चिटिया जो है ना, को हर कोने में चिटियाँ निकली हुई हैं, जो कि बहुत सारी मिट्टी निकाल देती है। और उन चिटियों ने इतना परेशान कर रखा है, बस पूछो मत।
तो गाइस जब मैं फटाफट से पोछा लगा लेती हूँ, बाहर बहुत ज़्यादा हवा चली हुई है। तो टाइम हो गया साढ़े नौ, तो फटाफट से।
तो टाइम साढ़े नौ बजे का हो रहा था और यहाँ पर मैं लगाने लग गई थी पोछा। और जब जो पोछा लगाऊंगी आज मैं वाइपर से लगाऊंगी, क्योंकि जो कोने कोने की सफाई हो जाती है वाइपर से अच्छी तरह से। और आज मेरा मतलब जब भी मुझे थोड़ा सा ऐसा लगता है, लेजीपन सा महसूस होता है, तो उस दिन मैं वाइपर से लगाती हूँ कि फटाफट से लग जाए। तो मैंने नया टावल यूज कर लिया है पोछे के लिए। अभी मैं जस्ट मशीन से धोया था और इसी टावल को यूज कर लिया, क्योंकि जो पोछे थे वो मतलब बिल्कुल घस चुके थे रगड़ रगड़ कर। तो मैं अभी ये टावल यूज करूँगी, कम से कम एक डेढ़ महीने चल जाएगा ये आराम से। और जो रेडीमेड पोछे आते हैं ना, मुझे उससे पोछा लगाने में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता। टावल से पोछा अच्छा लगता है, क्लीनिंग अच्छी होती है और साइज़ भी बड़ा है तो जल्दी भी लग जाता है। तो फटाफट से लगा लेती हूँ पोछा। तो पोछा लगाने में मुझे मिनिमम बीस से पच्चीस मिनट लगेंगे पूरे घर में, जहाँ बाहर तक मैं धो रही थी टाइल भैंस पशुओं का, वहाँ तक मुझे बीस से पच्चीस मिनट लगेंगे। उसके बाद मैं किचन क्लीन करती हूँ सबसे लास्ट में, और फिर पशुओं को अंदर वगैरह बांधने के बाद बनाऊँगी खाना हमारा खाने का। तो बस फटाफट से लगाती हूँ पोछा और फिर देखती हूँ मैं कितना व्लॉग बनाती हूँ और क्या नहीं बनाती हूँ। तो मिलती हूँ आपसे। तो यहाँ पर मेरा पोछा वगैरह कंप्लीट होने वाला है और उसके बाद मैं खाऊंगी खाना। उसके बाद बांधूंगी पशुओं को अंदर, क्योंकि अभी धूप नहीं आई है।
तो जस्ट अभी बज गए हैं दस बजकर दस मिनट और मेरा झाड़ू पोछा वगैरह सब कुछ हो चुका है, कपड़े भी वॉश हो चुके हैं, लाइट चली गई है, कपड़े लास्ट पोछे धोने रह गए थे, अभी मशीन को बंद करके रखना है। और हवा चल रही है बाहर, पशुओं को अंदर थोड़ा लेट बांधती हूँ, तो अभी मैं खा लेती हूँ खाना, उसके बाद बनाऊँगी सभी का। मैं तो सुबह बच्चों का बनाया था तभी बना लिया था।
तो अभी रो रोटियाँ खाने के बाद इस व्लॉग को यहीं पर ख़त्म करूँगी। नेक्स्ट व्लॉग स्टार्ट करूँगी, देखती हूँ क्या करती हूँ तो वो आपके साथ शेयर करूँगी। तो आज की वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं और चलो खाना खा लेते हैं।
तो यहाँ पर मैं लेकर आ गई थी रात की बनी हुई आलू बीन्स की सब्ज़ी और चावल थे थोड़े से, दही बचा नहीं था तो मैं वैसे ही खा लूँगी थोड़े चटपटे के लिए। और रोटियाँ और लस्सी लस्सी के बिना मेरा पेट बिल्कुल भी फिल नहीं होता है। और आज की व्लॉग को यहीं पर ख़त्म करेंगे क्योंकि व्लॉग काफ़ी लंबा होता जा रहा है। नेक्स्ट व्लॉग स्टार्ट करूँगी, देखती हूँ कब करती हूँ। और मैंने एक लास्ट में अपनी बेटी की क्लिप ऐड की है जो कि वो स्कूल के आने के बाद की है। तब तक मैंने कोई व्लॉग स्टार्ट नहीं किया था, बस वो क्लिप ऐड कर दी थी। ऐसे ही रैंडमली वो स्कूल से आई और किस तरह से बैठ कर मस्ती कर रही है। वो फिजी पी रही है और ये फिजी वो स्कूल से ही लेकर आई थी मेले से। तो बस इंजॉय करना इस क्लिप का। क्या पी रही है? क्या? फ्रूट जूस। एप्पी। यम्मी है। मम्मा को नहीं देगा। इधर देखो। ये हार्दू कहाँ गई? इधर देखो बेटा। हार्दू आपकी वीडियो बना रही ऊपर देखो। ऊपर देखो वीडियो बना रही हूँ।